Hello students, good morning to all of you students. आज हम Kshitij के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आपकी टू बुक्स हैं, पहली है Kshitij, दूसरी है कृत्तिका। तो सबसे पहले हम Kshitij के बारे में पढ़ते हैं। Kshitij का अर्थ होता है जहाँ धरती और आसमान जो है दूर से आपस में मिलते हुए प्रतीत होते हैं, लेकिन वो आपस में मिल नहीं रहे होते हैं। तो Kshitij को, को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, पहली है गद्यखंड, दूसरा है काव्यखंड। तो आज हम काव्यखंड के बारे में पढ़ेंगे। काव्यखंड में कविताएं हैं। पहले है कबीर की, कबीर की आपके सिलेबस में नहीं है। दूसरा है ललद्यद, ललद्यद जो है ललद्यद ने बाख लिखी है। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम ललद्यद के बारे में पढ़ लेते हैं कि इसमें इसके जीवन परिचय के बारे में कि क्या बताया गया है। बोलता है कश्मीरी भाषा की लोकप्रिय संत कवित्री ललद्यद का जन्म सन 1320 के लगभग कश्मीर स्थित पाम्पोर के सिंहपुरा गांव में हुआ था। उनके जीवन के बारे में प्रामाणिक जानकारी नहीं मिलती। ललद्यद को लल्लेश्वरी लल्ला, लल्ला जोगेश्वरी, लल्ला रिफा आदि नामों से भी जाना जाता है। उनका देहांत सन 1391 के आसपास माना जाता है। ललद्यद की काव्य शैली को बाख कहा जाता है। जिस तरह हिंदी में कबीर के दोहे, मीरा के पद, तुलसी की चौपाई और रसखान के सवैये प्रसिद्ध हैं, उसी तरह ललद्यद के बाख प्रसिद्ध हैं। अपने बाखों के जरिए उन्होंने जाति और धर्म की संकीर्णताओं के से ऊपर उठकर भक्ति के ऐसे रास्ते पर चलने पर जोर दिया जिसका जुड़ाव जीवन से हो। उन्होंने जीवन सॉरी उन्होंने धार्मिक आडंबरों का विरोध किया और प्रेम को सबसे बड़ा मूल्य बताया। लोक जीवन के तत्वों से प्रेरित ललद्यद की रचनाओं में तत्कालीन पंडिताऊ भाषा संस्कृत और दरबार के बोझ से दबी फारसी के स्थान पर जनता की सरल भाषा का प्रयोग हुआ है। यही कारण है कि ललद्यद की रचनाएं सैकड़ों सालों से कश्मीरी जनता की स्मृति और वाणी में आज भी जीवित हैं। वे आधुनिक कश्मीरी भाषा का प्रमुख स्तंभ मानी जाती हैं। बोलता विद्यार्थियों को भक्तिकाल की व्यापक जनचेतना और उन उसके अखिल भारतीय स्वरूप से परिचित कराने के उद्देश्य से जहां ललद्यद के चार बाखों का हिंदी अनुवाद प्रस्तुत किया जा रहा है। पहले बाख में ललद्यद ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किए जाने वाले अपने प्रयासों की व्यर्थता की चर्चा की है। दूसरे में बाहरी आडंबरों का विरोध करते हुए ये कहा गया है कि अंतःकरण से समभावी होने पर ही मनुष्य की चेतना व्यापक हो सकती है। दूसरे शब्दों में इस माया जाल में कम से कम लिप्त होना चाहिए। तीसरे बाख में कवित्री के आत्मालोचन की अभिव्यक्ति है। वे अनुभव करती हैं कि भवसागर से पार जाने के लिए सत्कर्म ही सहायक होते हैं। भेदभाव का विरोध और ईश्वर की सर्वव्यापकता का बोध चौथे चरण चौथे बाख में है। ललद्यद ने आत्मज्ञान को ही सच्चा ज्ञान माना है। प्रस्तुत बाखों का अनुवाद मीराकांत ने किया है। तो आओ हम बाख के बारे में पढ़ते हैं। बोलते रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार करें देव भवसागर पार। पानी टपके कच्चे स्कोरे व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, जी मैं उठती रह रह हुक घर जाने की चाह घेरे। रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, बोलता है कि मैं जीवन रूपी की जो नाव है वो कच्चे धागे की जीवन रूपी नाव जो है मैं उसे खींच रही हूँ। जाने कब सुन मेरी पुकार करें देव भवसागर पार। बोलती कि ना जाने भगवान जो है मेरी पुकार जो है कब सुनेंगे और इस भवसागर से पार करेंगे, अर्थात जहाँ से मुझे अपने पास बुलाएँगे। पानी टपके कच्चे स्कोरे व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे। बोलते कि जिस प्रकार कच्चे घड़े से, स्कोरे होता है कटोरा या घड़ा, जिस प्रकार कच्चे घड़े पर पानी पड़ने से वो जो है बिखर जाता है, ठीक उसी प्रकार जो मैं भी प्रयास कर रही हूँ ईश्वर के पास जाने के, वो सारे व्यर्थ हो रहे हैं, अर्थात बेकार जा रहे हैं। जी मैं उठती रह रहा हुक घर जाने की चाह है घेर दे। बोलते कि मैं बार बार जो है, हुक होता है पीड़ा, जो पीड़ा जो है मेरे मन में बार बार ईश्वर को प्राप्त करने की पीड़ा मेरे मन में बार बार उत्पन्न हो रही है। घर जाने की चाह है घेरे, अर्थात अपने घर जा, वापिस जाने की चाह जो है मुझे बार बार सता रही है। तो ना जाने जो ईश्वर है कब मेरी पुकार सुनेंगे और आप इस भवसागर से मुझे पार करेंगे। और सेकंड पैराग्राफ में बोला है, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, ना खा कर बनेगा कारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। बोलते कि खा खा कर कुछ पाएगा नहीं। बोलते कि हे मनुष्य, अगर तू खाता ही रहेगा तब भी तुझे कुछ भी प्राप्त होने वाला नहीं है, ना खाकर बनेगा अहंकारी। अगर तू कुछ नहीं खाएगा अर्थात व्रत रखेगा तो इससे क्या है, तुझे अहंकार पैदा हो जाएगा। सम खा तभी होगा संभावी। बोलता है कि हे मनुष्य, अगर तू ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है तो कम खा, सम होता है कम, कम खा तभी होगा संभावी। संभावी होता है समझने वाला, दूसरों को समझने वाला, तभी तू दूसरों को समझ पाएगा। खुलेगी सांकल बंद द्वार की। बोलता है कि अगर तू ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है अर्थात तू बाहरी आडंबरों से मुक्ति पाना चाहता है तो तेरा मन जो है मुक्त तभी होगा जब तू इस अहंकार को छोड़ देगा, व्रत वगैरह छोड़कर ईश्वर की भक्ति में जो है वो अपने मन को जो है, अंतःकरण को जो है, अपने मन को जो है बाहरी इंद्रियों का निग्रह करके अपने तन मन पर नियंत्रण कर लेगा, तभी तू ईश्वर को प्राप्त कर सकेगा, तभी तेरी चेतना व्यापक होगी, बाहरी आडंबरों से तुझे कुछ नहीं मिलने वाला। अर्थात आज मैंने आपको टू पैराग्राफ पढ़ाए हुए हैं, तो इनको बेटा ध्यान से आपने पढ़ना है, जो मैंने वीडियो आपको भेजनी है, और इसकी मैं फ़ोटो क्लिक करके भेज दूँगी, इसको ध्यान से पढ़ना है। कल हम नेक्स्ट पैराग्राफ पढ़ेंगे। Thank you.